Hello, class 10th and 12th के सभी स्टूडेंट्स और उनको पढ़ाने वाले सभी टीचर्स, ये न्यूज़ cbse से जुड़ी हुई काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। cbse board ने class 10th और 12th की बोर्ड परीक्षाओं से रिलेटेड कुछ सर्कुलर जारी किया है। ये क्या है, आइए देखते हैं। यदि आप इस चैनल पर नए हो, NAS SUCCESS POINT YouTube channel, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि cbse से जुड़ी हर इंपॉर्टेंट न्यूज़ आप तक पहुंचाता है। बेल बटन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिल सके। चलिए बढ़ते हैं इस न्यूज़ की तरफ। जैसा कि हम जानते हैं कि हम 10th और 12th के बोर्ड से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन का इंतज़ार कर रहे हैं, तो कुछ इन्फॉर्मेशन cbse board ने प्रोवाइड कराई है। Term 1 के एग्ज़ाम जो कि मंथ नवंबर और दिसंबर में होने हैं, तो आप लोग यदि 10th और 12th में हैं तो तैयारी तेज़ कर दीजिए, क्योंकि 90 मिनट का एग्ज़ाम होगा और इस एग्ज़ाम को ऑब्जेक्टिव बेस लिया जाएगा। सेकंड टर्म का जो एग्ज़ाम है ये मार्च और अप्रैल 2022 में होगा और ये एग्ज़ाम सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव दोनों ही तरीके से कंडक्ट किया जाएगा और जैसी भी सिचुएशन उस समय होगी उसी को ध्यान में रखते हुए ये एग्ज़ाम कंडक्ट किया जाएगा। स्टूडेंट्स, 18 अक्टूबर 2021 को cbse board exam related dates release कर रहा है, जिसकी इन्फॉर्मेशन आपको इस चैनल की वीडियोस पर भी मिल जाएगी। ये एग्ज़ाम्स आपके ऑफलाइन मोड होंगे, इट मीन्स आपके स्कूल में ही होंगे। cbse board के द्वारा class 10th और 12th के टोटल 189 सब्जेक्ट्स के लिए एग्ज़ाम कंडक्ट किए जाते हैं। काफ़ी लंबे समय तक चलने वाली ये एग्ज़ाम जो कि 40 से 45 डेज़ होते हैं कम से कम, बच्चों का नुकसान ना हो इसलिए इनको टू पार्ट्स में डिवाइड किया है, मेजर सब्जेक्ट और माइनर सब्जेक्ट्स। मेजर सब्जेक्ट्स की जो date sheet है पहले की तरह जैसे कि तय करती थी cbse board, ऐसे ही उनको फिक्स करेगी और उसी डेट पर लेगी। लेकिन माइनर सब्जेक्ट्स कुछ ही स्कूल में प्रेफर किए जाते हैं, तो उन स्कूल्स का एक ग्रुप फॉर्म किया जाएगा और एक दिन में एक से अधिक एग्जाम्स को भी कंडक्ट किया जा सकता है। जैसा कि स्टूडेंट्स आप जानते हो, class 10th में major subject Hindi, English, math, social science, science, IT होते हैं और इनके सामने आप देख सकते हो कि कोड नंबर लिखा हुआ है, जो कि आपको बोर्ड की आंसर शीट में मेंशन भी करना होता है, तो इनको भी एक बार आप नोट कर लीजिएगा। जैसे कि मैथ्स का 041 होता है, साइंस का 086, सोशल साइंस का 087। ठीक ऐसे ही class 12th के भी कुछ मेजर सब्जेक्ट्स हैं, चाहे हिंदी, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस हो या ज्योग्राफी, फिजिक्स, केमिस्ट्री। आप अपने अकॉर्डिंग इन सब्जेक्ट्स के कोड को देख करके नोट डाउन कर लीजिएगा। class 10th और 12th के कुछ माइनर सब्जेक्ट्स को भी मैं यहाँ मेंशन कर रहा हूँ, उनके भी आप कोड को यहाँ देख सकते हो।
स्टूडेंट्स, ऑलरेडी मैंने आपको इसके बारे में बता दिया कि एटीन अक्टूबर को डेट रिलीज़ हो रही है एग्ज़ाम्स की। तो एक और इन्फॉर्मेशन है काफ़ी इंपॉर्टेंट, आपका ये जो एग्ज़ाम 90 मिनट का तो होगा ही, लेकिन एग्ज़ाम साढ़े ग्यारह बजे से स्टार्ट होगा, जो कि पहले साढ़े दस बजे से स्टार्ट हुआ करते थे बोर्ड के एग्ज़ाम। ऐसा विंटर सेशन को ध्यान में रखते हुए कराया जा रहा है। और हाँ, ये एग्ज़ाम जहाँ पहले 15 मिनट देता था आपको सिर्फ अपने क्वेश्चन पेपर को रीड करने के लिए, अब ये आपको 20 मिनट का टाइम देगा। इसके अलावा जो facilities CBSE board during exam देता है वो तो देगा ही, जैसे कि हैंडीकैप स्टूडेंट्स के लिए स्पेशल फैसिलिटीज़ होती हैं, like that. Student, CBSE board ने डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट के बारे में बताया है कि आपके Term 1 के बाद मार्क्स आपको बता दिए जाएंगे, लेकिन किसी भी स्टूडेंट्स को ये नहीं बताया जाएगा कि आप पास हो, कंपार्टमेंट है या किसी भी एसेंशियल सब्जेक्ट का आप रिपीट एग्जाम दे सकते हो Term 1 के बाद, क्योंकि फाइनल रिजल्ट आपका 10th और 12th क्लास का Term 2 Exam के बाद ही डिक्लेयर किया जाएगा। Practical इंटरनल असेसमेंट और प्रोजेक्ट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के बारे में बताते हुए cbse board ने कहा है कि Term 1 के लास्ट एग्जाम से पहले इन सभी को कंडक्ट कर लिया जाए। और जैसा कि हम जानते हैं कि Term 1 50% मार्क्स को कवर करता है, इनके बाद इन मार्क्स को न्यू लिंक पर, जो कि cbse के द्वारा लास्ट डेट तय की गई है, उस पर अपलोड कर दिए जाएंगे। और इन सभी से रिलेटेड कंप्लीट इन्फॉर्मेशन को cbse board स्कूल के साथ शेयर कर रहा है ताकि वो अपनी इन परीक्षाओं के लिए तैयारी कर ले। दोस्तों, आप सभी से फिर से एक बार रिक्वेस्ट, इस चैनल को आप subscribe with notification bell button जरूर करें, साथ में इस वीडियो को शेयर करें और लाइक करें। जय हिंद दोस्तों।